नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 27 अगस्त, तो चलिए बिहार के 15 प्रमुख खबर के बारे में आगे इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें। बिहार में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब तक कोरोना महामारी की संख्या एक लाख छब्बीस हजार नौ सौ नब्बे हो चुकी है। बिहार में पिछले 24 घंटों में इक्कीस सौ तिरसठ मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 17 लोगों की मौत भी हो चुकी है। राज्य में अब तक कुल मरने वालों की संख्या छह सौ चौवालीस तक पहुंच गई है। वहीं राज्य में अब तक कुल एक लाख चार हजार पाँच सौ इकतीस मरीज स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में इकतीस सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जल संसाधन विभाग की 23 योजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण एवं 7 योजनाओं का शिलान्यास कार्यक्रम किया। इनमें सिंचाई और बाढ़ प्रक्षेत्र की कई अति महत्वाकांक्षी योजनाएं शामिल हैं। इनमें योजनाओं की कुल लागत 1470 करोड़ रुपए है। इस मौके पर नीतीश ने कहा कि बोधगया एक ऐतिहासिक भूमि है। गया में जल संकट दुर्भाग्यपूर्ण है। हम लोग शुरू से चाह रहे थे कि गंगा नदी का पानी गया तक पहुंचा दे ताकि जल संकट ना हो। बिहार के छपरा जिले में बुधवार को सोन नदी से बालू का उत्खनन कर लौट रहे 19 लोगों से भरे नाव नदी में पलट गई। 14 लोगों ने तैरकर जान बचा ली, लेकिन 5 लोग डूब गए। घटना सोनपुर थाना क्षेत्र के दियारा इलाके की है। सूचना मिलते ही सोनपुर थाना अध्यक्ष अकील अहमद, सीओ अनुज कुमार, एसपीडीओ अतुल दत्ता दल बल के साथ मौके पर पहुंचे। एनडीआरएफ की टीम डूबे लोगों की तलाश में जुटी है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि लोग सोन नदी से बालू का उत्खनन कर नाव से सोनपुर ला रहे थे। इसी दौरान ओवरलोड होने की वजह से नाव बीच नदी में ही हचकले खाते हुए पलट गई। पटना समेत पूरे बिहार के विभिन्न विश्वविद्यालयों में काम कर रहे अतिथि शिक्षकों ने बुधवार को समान काम के बदले समान वेतन की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। पटना में गेस्ट फैकल्टी विरोध प्रदर्शन करते हुए मुख्यमंत्री आवास की ओर बढ़े। शिक्षक अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को ज्ञापन देना चाहते थे, लेकिन उन्हें इको पार्क के पास ही पुलिस ने रोक दिया। इस दौरान पुलिस और शिक्षकों के बीच नोकझोंक भी हुई। प्रदर्शनकारियों का कहना था कि हम गेस्ट फैकल्टी के रूप में लंबे समय से काम कर रहे हैं, हमारी नियुक्ति नहीं हो रही है। दूसरी ओर सभी यूनिवर्सिटी में वैकेंसी निकला हुआ है, हमारी नियुक्ति क्यों नहीं की जा रही है।
बिहार में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए प्रशासन सख्ती बरत रही है। बुधवार को मीठापुर बस स्टैंड पर छापेमारी कर बिना मास्क पहने लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई। इस दौरान कुछ बस ड्राइवर और कंडक्टर भी बिना मास्क पहने पकड़े गए। इसी तरह की सख्ती पूरे बिहार में की जा रही है। एक अगस्त से 26 अगस्त तक मास्क न पहनने वालों से करीब साढ़े सात लाख रुपए जुर्माना वसूला गया है। वहीं पिछले 24 घंटों में मास्क नहीं पहनने वाले छत्तीस सौ उनहत्तर व्यक्तियों से एक लाख तिरासी हजार चार सौ पचास रुपये राशि जुर्माना के रूप में वसूल की गई। कोरोना संक्रमण के बीच राहत की बात यह है कि बिहार रिकवरी रेट के मामले में देश में तीसरा स्थान पर है। बिहार से आगे केवल दो राज्य ही है, पहला दिल्ली और दूसरा तमिलनाडु। दिल्ली का रिकवरी रेट 90 परसेंट और तमिलनाडु का रिकवरी रेट 84 परसेंट है, जबकि बिहार का रिकवरी रेट 83.74 परसेंट है। स्वास्थ्य विभाग के ताज़ा आंकड़े के अनुसार बिहार की रिकवरी दर अभी तक अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बुधवार को रिया चक्रवर्ती समेत पाँच लोगों पर केस दर्ज कर लिया है। एनसीबी ने एनडीपीएस एक्ट के तहत रिया, सुशांत के house manager Samuel Miranda, business manager Shruti Modi, Jaya Saha और एक अन्य के खिलाफ केस दर्ज किया है। एनसीबी डायरेक्टर राकेश अस्थाना के आदेश पर केस दर्ज किया गया है। दिल्ली की यूनिट मुंबई एनसीबी के साथ मिलकर इस मामले की जांच कर रही है। दरअसल प्रवर्तन निदेशालय ने रिया के मोबाइल से डिलीट हुए कुछ चैट्स एक्सेस किए थे और इन्हें एनसीबी को सौंपा गया था। इन चैट में रिया की ड्रग्स के लिए कई लोगों से बातचीत सामने आई है। उधर सीबीआई भी लगातार मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। सीबीआई ने अभी तक सुशांत के फ्लैटमेट सिद्धार्थ पिठानी, कुक नीरज सिंह और वॉचमैन से पूछताछ की है। इसके अलावा दो पुलिसकर्मियों से भी सवाल जवाब किए हैं। वहीं दूसरी ओर कंगना रनौत को अब सुशांत के परिवार का भी सपोर्ट मिल रहा है। सुशांत की बहन श्वेता सिंह कृति ने उनकी तारीफ भी की है। इसके बाद रिया की व्हाट्सएप चैट सामने आने के बाद इस केस में रिया की ड्रग्स कंपनी का खुलासा हुआ है। अब कंगना ने एक और स्टैंड लिया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर बॉलीवुड को बुलीवुड कहा है। उन्होंने लिखा है कि अगर नारकोटिक्स ब्यूरो बॉलीवुड में आया तो कई ए लिस्टर्स की गर्दनें फंसेगी। कंगना ने लिखा कि अगर नारकोटिक्स ब्यूरो बॉलीवुड में एंट्री करती है तो कई ए लिस्टर्स सलाखों के पीछे होंगे। अगर ब्लड टेस्ट किए जाते हैं तो कई हैरान करने वाले खुलासे होंगे। उम्मीद करती हूं कि पीएमओ स्वच्छ भारत अभियान के तहत बॉलीवुड नाम के गटर को साफ कर देंगे। कोरोना महामारी और लॉकडाउन के बीच कई कंपनियां बंद हो गई है। इसके कारण लाखों कर्मचारियों की नौकरी चली गई है। इन कर्मचारियों को केंद्र सरकार ने बड़ी राहत दी है। अगर इस साल मार्च से लेकर दिसंबर के बीच विभिन्न कंपनियों में काम करने वाले जिन लोगों को नौकरी गई है, सरकार उनको बेरोजगारी भत्ता देगी।
बशर्ते ऐसी कंपनियां कर्मचारी राज्य बीमा निगम के तहत निबंधित हो, उसके कर्मचारी इसका लाभ उठाने के पात्र होंगे। अटल बीमित व्यक्ति कल्याण के तहत ही नौकरी गंवा चुके कर्मचारियों को भत्ता दिया जाएगा। इसके तहत नौकरी गंवाने वाले कर्मचारियों को तीन माह तक पचास फीसदी औसतन वेतन देने के लिए नियमों में छूट देने का फैसला किया गया है। ईडी ने बिहार के बहुचर्चित मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड मामले के मुख्य आरोपित ब्रजेश ठाकुर के खिलाफ अंतिम जांच रिपोर्ट सौंप दी है। ईडी के विशेष अदालत में सौंपे गए इस प्रोसिक्यूशन कंप्लेन में ब्रजेश की अब तक जब्त की गई आठ करोड़ तीस लाख के अवैध संपत्ति को अंतिम रूप से जब्त करने के अलावा अधिकतम सात साल की सश्रम कारावास देने का अनुरोध किया गया है। बुधवार को कांग्रेस ने पूर्व केंद्रीय मंत्री शकील अहमद का निलंबन वापस ले लिया। 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में टिकट न मिलने पर शकील बागी गए थे और निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मधुबनी सीट से चुनाव लड़े थे। इसके चलते पार्टी ने उन्हें छह साल के लिए निलंबित कर दिया था। विधानसभा चुनाव में बड़े मुस्लिम चेहरे की जरूरत को देखते हुए एक साल बाद ही कांग्रेस ने उनका निलंबन रद्द कर दिया। बिहार के मुजफ्फरपुर में अभिनेत्री रिया चक्रवर्ती और निर्माता महेश भट्ट के खिलाफ मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के न्यायालय में मुकदमा दर्ज किया गया है। इसमें शिकायतकर्ता कुंदन कुमार ने अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में उक्त दोनों के नाजायज संबंध को जिम्मेदार माना है। कुंदन के अनुसार उन्हें फेसबुक के माध्यम से सुशांत सिंह राजपूत की सुसाइड की जानकारी मिली। इसके बाद अभिनेत्री रिया चक्रवर्ती और निर्माता महेश भट्ट की कई अश्लील तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मंगलवार को ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए सेकंड मेरिट लिस्ट जारी कर दी है, लेकिन पटना के अधिकांश स्कूलों में साइंस की काफ़ी कम सीटें बची है। पटना हाई स्कूल में साइंस के तैंतीस सीटें सेकंड सूची में शामिल है, दस प्रतिशत कॉमर्स में खाली है। बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल में अठारह सीटें साइंस की बची है। पटना कॉलेजिएट में साइंस के तीस सीटें सेकंड लिस्ट के लिए है। बीएन कॉलेजिएट में मिलर हाई स्कूल में साइंस की सीटें भर गई है। सेकंड लिस्ट के अनुसार कई स्कूलों और कॉलेजों में मंगलवार को एडमिशन नहीं हुआ। बिहार के अधिकतर स्कूलों में साइंस में सीटें फुल हो चुकी है, जिससे स्टूडेंट को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जेई की काउंसलिंग सितंबर के दूसरे सप्ताह में शुरू होगी। इसके लिए बिहार तकनीकी सेवा आयोग चिकित्सकों की काउंसलिंग का रिजल्ट प्रकाशित करने के तुरंत बाद तैयारी शुरू कर देगा। जेई की लगभग 6000 वैकेंसी के लिए दो चरणों में लगभग अंठानवे हजार जूनियर इंजीनियरों ने आवेदन दिया है। इसमें पहली बार विज्ञापन प्रकाशित होने पर बिरानवे हजार आवेदकों ने आवेदन दिया था, जबकि आयु सीमा में छूट मिलने पर 6000 नए अभ्यर्थियों ने दूसरी बार दिए गए मौके में आवेदन किया। हालांकि इनमें से केवल उन्नीस हजार अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में बुलाया जाएगा।
इसके लिए एनआईसी की मदद से सभी आवेदकों की मेगा सूची तैयार की जाएगी और उनमें से आरक्षण श्रेणीवार पदों की संख्या से लगभग तीन गुने आवेदकों को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। और अंत की सबसे बड़ी खबर, कॉलेज की फाइनल ईयर परीक्षाओं को लेकर दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने कल फैसला नहीं सुनाया। दरअसल मामला कल लिस्ट में नहीं होने की वजह से फैसला नहीं सुनाया गया और यह किसी और दिन सुनाया जाएगा। ऐसे में अब स्टूडेंट को परीक्षाओं पर होने वाले फैसले के लिए थोड़ा और इंतजार करना होगा। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। देखते रहिए Bihari Media.